हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और U P P C L T G two को लेकर काफ़ी सीरियस होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज बात करने वाले हैं ms word और ms word के सभी प्रकार के प्रश्न को देखते हुए आगे बढ़ेंगे, तो आप लोग वीडियो में इन तक जरूर बने रहिएगा। साथ ही साथ अगर आप लोग U P P C L T G two का तैयारी कर रहे हैं और इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए आज का सबसे पहला प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दो हज़ार सात के पेज सेटअप समूह में निम्न में से कौन सा मार्जिन नहीं था? ठीक है, कब का बात कर रहा है भाई, यानी कि दो हज़ार सात का कह रहा है। और दो हज़ार सात में दोस्तों यानी कि पेज अप सेटअप का जो समूह था दोस्तों, तो उसमें यानी कि जो फ्रेम्ड जो था वो नहीं था। क्या था? यानी कि फ्रेम्ड जो था वो नहीं था। ठीक है, ये मार्जिन जो है उसमें उपलब्ध नहीं था उस टाइम में। जबकि ए में जो कह रहा है, ए में जो दिया हुआ है दोस्तों कि नॉर्मल ये था, वाइड भी था और नेरो भी था, लेकिन फ्रेम्ड नहीं था। तो करेक्ट आंसर नहीं वाला हमको पहचानना है। राइट आंसर ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पे चलेंगे। आज का अगला प्रश्न दिया है, क्वेश्चन में कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दो हज़ार सात की एक टेबल में जो है बेरेड रो और कॉलम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है। तो ए में कह रहा है कि बेरेड रो या कॉलम में सम और विषम रो कॉलम को जो है दूसरे रंग के साथ प्रदर्शित किया जाता है, ये बात तो सही है भाई, है ना। बी में कह रहा है बेरेड रो कॉलम सभी रो कॉलम का सारांश प्रदर्शित करता है, तो ऐसा नहीं है। उसके बाद सी में कह रहा है कि बेरेड रो कॉलम में अन्य रो कॉलम की तुलना में एक या अधिक अधिक जो है अतिरिक्त सेल हो सकता है, ऐसा भी नहीं होता है। डी में कह रहा है कि बेरेड रो कॉलम दो या अधिक कॉलम को मिलाकर बनती है, नहीं भाई, ये दो और अधिक को मिला के नहीं बनती है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्या सही हो जाएगा? राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नए प्रश्न पे चलते हैं। नया प्रश्न आज का दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा किसी अनुच्छेद के पहले जो है अक्षर को कई लाइनों में फैलाता है। ठीक है, क्या करता है भाई, यानी कि कई लाइनों में फैलाना, और कई लाइनों में जो फैलाता है मेनली रूप से वो ड्रॉप कैप के द्वारा। किसके द्वारा? यानी कि ड्रॉप जो कैप होता है उसके द्वारा यानी कि फैलाता है। और ड्रॉप कैप जो दिया हुआ है ऑप्शन किस में दिया हुआ है, तो ए में कह रहा है कि सब स्क्रिप्ट, तो सब स्क्रिप्ट का काम नहीं है फैलाना, ठीक है। जबकि बी में कह रहा है सुपर स्क्रिप्ट, तो सुपर स्क्रिप्ट का भी काम नहीं है फैलाना, नहीं ऑटो करेक्ट का काम है फैलाना। जबकि डी में जो दिया है ड्रॉप कैप, इसका जो काम होता है दोस्तों ये क्या करता है, यानी कि अक्षरों को जो है ये फैला देता है। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दो हज़ार सात के मेन्यू बार में कौन सा टैब वर्ड डॉक्यूमेंट में जो है अशुद्धि जांचने, टिप्पणी करने, परिवर्तन करने और उनकी तुलना करने की सुविधा प्रदान करता है। ठीक है, तो ये कौन सा यानी कि जो व्यू है जो दोस्तों ये प्रदान करता है, तो देखिए आप लोग ध्यान से इस प्रश्न को समझिएगा। तो यानी कि रिव्यू जो होता है, ठीक है, यानी कि रिव्यू जो होता है यानी कि सभी विकल्प इसमें देखने को मिलता है, या वर्ड में डॉक्यूमेंट की अशुद्धियाँ जांचने के लिए या टिप्पणी करने के लिए या परिवर्तन करने के लिए, ठीक है। तो यानी कि सब जो सुविधा प्राप्त जो, जो होता है या जो देखा जाता है दोस्तों वो रिव्यू में देखा जाता है। किसमें देखा जाता है? रिव्यू में देखा जाता है। और ऑप्शन ए में दिया है रिव्यू। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका ये सही हो जाएगा। बी में कह रहा है डिजाइन, तो डिजाइन से कोई मतलब है नहीं, ना रेफरे, रेफरेंस से मतलब है, ना लेआउट से मतलब है, पेज लेआउट से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है क्वेश्चंस में कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प व्यक्तियों के समूह के लिए पत्र और ईमेल या लेबल को लिफाफे बनाने और उन्हें प्रिंट करने की सुविधा देता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यानी कि लिफाफे बनाने, देखिए व्यक्तियों साथ ही साथ समूह और पत्रों और ईमेल के साथ साथ यानी कि लिफाफे बनाने के लिए मेनली रूप से जो दोस्तों प्रिंट करने की जो सुविधा जो प्रदान करता है वो मेल मर्ज के द्वारा। किसके द्वारा? मेल यानी कि मर्ज जो होता है उसके द्वारा ये देखने को मिलता है। और ऑप्शन किस में दिया है मेल मर्ज, तो ये जो दिया हुआ है दोस्तों ऑप्शन सी में दिया हुआ है मेल मर्ज। राइट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। जबकि ए में जो दिया हुआ है, ए में तो कह रहा है क्या, तो ए में कह रहा है कि पेजिनेशन, तो पेजिनेशन से कोई मतलब है नहीं, जो काम इसमें कह रहा है ना पिवट टेबल से ना ड्रॉप कैप से, ठीक है। तो ड्रॉप कैप का काम क्या है दोस्तों, यानी कि लाइनों में यानी कि फैलाता है, ठीक है। क्या करता है, यानी कि दो पैराग्राफ लाइनों के बीच यानी कि फैलाने का जो काम करता है वो ड्रॉप कैप का है, ये ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न पे। आज का अगला प्रश्न दिया है क्वेश्चन में कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट की शुरुआत में इंसर्ट पॉइंट को स्थानांतरित करने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है, ठीक है। क्या कह रहा है कि डॉक्यूमेंट के शुरुआत में, ठीक है, इंसर्ट पॉइंट को दोस्तों स्थानांतरित करने के लिए मेनली रूप से जो प्रयोग करते हैं कंट्रोल और प्लस में यानी कि होम को प्रेस करते हैं। क्या? कंट्रोल और प्लस में यानी कि होम को प्रेस किया जाता है, ठीक है। तो जब ये ऐसा प्रश्न आ ही गया तो आप लोग यानी कि ध्यान से समझिएगा, मैं कुछ नया प्रकार का प्रश्न बना रहा हूँ जो आप लोगों के बीच जो है एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मैं बता दूं दोस्तों, जैसे यानी कि कंट्रोल प्लस एस से क्या होता है, कंट्रोल प्लस we से क्या होता है, कंट्रोल प्लस पी से क्या होता है, कंट्रोल प्लस एस से क्या क्या होता है, कंट्रोल प्लस एक्स से क्या होता है, ठीक है। तो सभी पे यानी कि बात करना जरूरी है क्योंकि इसे जो प्रश्न होता है बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले यानी कि समझते हैं कि यानी कि न्यू जो फाइल को अगर ओपन जो करेंगे तो उसका यानी कि शॉर्टकट की क्या है। तो न्यू के लिए जो दोस्तों यानी कि जो होता है क्या होता है, तो कंट्रोल, ठीक है, कंट्रोल और प्लस में अगर एन को प्रेस करेंगे फिर भी यानी कि न्यू फाइल ओपन हो जाएगा। या अगर ऑप्शन में एल्ट और प्लस में एल्ट प्लस में यानी कि एफ और प्लस में अगर एन दिया हुआ है, अगर इसको भी प्रेस करेंगे तो फिर भी यही होगा, न्यू फाइल ओपन होगा, ठीक है। अब चलिए ओपन पे चलते हैं, न्यू हो गया, उसके बाद ओपन पे चलते हैं। अगर वो कोई फाइल को ओपन करना है तो कंट्रोल, ठीक है, कंट्रोल प्लस ओ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। अगर ये ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है तो एल्ट दिया होगा, ठीक है, एल्ट दिया होगा, उसके बाद यानी कि प्लस, उसके बाद जो है यानी कि प्लस एफ और प्लस में यानी कि ओ दिया हुआ, ठीक है। तो ओपन का भी बात हो गया। अब चलिए फिर चलते हैं, उसके बाद जो नंबर आता है दोस्तों यानी कि सेव का, किस पे चलते हैं तो सेव पे चलते हैं, ठीक है। तो इसका यानी कि कलर चेंज कर लेते हैं, सेव पे चलते हैं। तो सेव जो होता है दोस्तों कंट्रोल प्लस एस है ना, कंट्रोल प्लस यानी कि एस से क्या होता है, सेव हो जाता है, ठीक है। अगर ऑप्शन में ये नहीं दिया है तो क्या कीजिएगा, अगर ऑप्शन में ये नहीं दिया हुआ है तो ये दिया रहेगा एल्ट और प्लस में यानी कि एफ और प्लस में यानी कि एस दिया रहेगा, तो इसको क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। सेव का नंबर खत्म हो गया। अब चलिए सेव एज पे चलते हैं। सेव एज पे तो सेव एज से काफ़ी ज़्यादा यानी कि शॉर्टकट की पूछा जाता है, तो यानी कि एफ ट्वेल्व को अगर प्रेस करते हैं तो सेव एज हो जाएगा। अगर ऑप्शन में ये नहीं है तो क्या करेंगे, एल्ट और प्लस में यानी कि एफ, ठीक है, और प्लस में ए को ढूंढेंगे, ठीक है। Alt plus F plus A को अगर ढूंढेंगे, अगर ये है ऑप्शन में तो एक नंबर मिल जाएगा। चलिए अब फिर नेक्स्ट जो बात आता है दोस्तों यानी कि प्रिंट पे चलते हैं, ठीक है। तो प्रिंट पे चलते हैं, किस पे, यानी कि प्रिंट पे चलते हैं। तो प्रिंट की अगर बात किया जाए दोस्तों, है ना, अगर प्रिंट की अगर बात किया जाए तो कंट्रोल प्लस है ना, कंट्रोल और प्लस अगर पी को प्रेस करेंगे तो प्रिंट हो जाएगा। अगर ऑप्शन ये नहीं दिया हुआ है तो क्या करेंगे, अगर ऑप्शन ये नहीं दिया हुआ है तो एल्ट और प्लस में यानी कि एफ और प्लस में अगर पी करेंगे तो क्या हो जाएगा, यानी कि प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नंबर आता है दोस्तों, उसके बाद जो नंबर आता है यानी कि अंडो का आता है, ठीक है, यानी कि अंडो का आता है, यानी कि जो काफ़ी स्पेशल है, जो यानी कि एग्जाम में बन सकता है उस वो सिर्फ बता रहे हैं। तो अंडो का जो शॉर्टकट होता है दोस्तों यानी कि कंट्रोल, ठीक है, कंट्रोल और प्लस में यानी कि जेड होता है अंडो का। उसके साथ फिर यानी कि जो बात करते हैं उसके बाद यानी कि रीडो का, ठीक है, किसका, यानी कि रीडो का। तो रीडो पे बात कर लेते हैं। तो रीडो का जो शॉर्टकट की जो होता है दोस्तों वो कंट्रोल, ठीक है, कंट्रोल और प्लस यानी कि वाई होता है, किसका, तो रीडो का, ठीक है। और उसके बाद अगर बात किया जाए क्लोज का, तो क्लोज पे अगर चलते हैं तो कंट्रोल प्लस डब्लू से क्लोज होता है, ठीक है, कंट्रोल प्लस यानी कि डब्लू से क्लोज होता है। अगर ये ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है तो एल्ट प्लस एफ फोर दिया होगा, ठीक है, एल्ट प्लस एफ फोर दिया होगा, ठीक है। अगर ये भी ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है तो एल्ट, ठीक है, एल्ट प्लस उसके बाद एफ और प्लस अगर सी को प्रेस कीजिएगा तो फिर भी क्या हो जाएगा, वो क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो ये शॉर्टकट की जो है दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी कि जितना बचाए हैं लगभग जो है सात आठ ठो, आप लोग जरूर इसको यानी कि ध्यान करके जाइएगा, जरूर जो है इसे दो से एक दो से तीन क्वेश्चन जरूर फंसने वाला है, ठीक है ना। तो फिर से यानी कि बात करने वाले हैं नेक्स्ट प्रश्न पे, और अगला प्रश्न जो दिया हुआ है कि ms word में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स को सक्रिय करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है, क्या करने के लिए, तो सक्रिय करने के लिए, ठीक है। और सक्रिय की अगर बात है, अगर सक्रिय किया जाएगा तो किससे करेंगे, तो कंट्रोल और प्लस अगर डी को प्रेस करते हैं तो क्या हो जाएगा, सक्रिय हो जाएगा, ठीक है, ठीक है ना। तो ऑप्शन किस में दिया है, कंट्रोल प्लस डी, तो ये जो दिया हुआ है ऑप्शन आपको यानी कि डी में दिया है। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, है ना। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न पे चलते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि ms word में कौन सा उपकरण चयनित टेक्स्ट के पूरे प्रारूप और शैली है ना, फॉर्मेट और स्टाइल को कॉपी करता है, ठीक है। यानी कि क्या है भाई कि फॉर्मेट और स्टाइल वगैरह या सोली वगैरह जो होता है उसको यानी कि क्या करता है, यानी कि क्या कर रहा है, यानी कि कॉपी करने की बात कर रहा है। और कॉपी जो होता है दोस्तों फॉर्मेट पेंटर के द्वारा होता है। किसके द्वारा, यानी कि फॉर्मेट जो पेंटर होता है, यानी कि फॉर्मेट जो पेंटर होता है उसके द्वारा क्या होता है तो कॉपी होता है। फॉर्मेट पेंटर किसमें दिया है, ए में कह रहा है कि यानी कि फॉर्मेट ब्रश, तो फॉर्मेट ब्रश से कोई मतलब नहीं है, ना फॉर्मेट सेलेक्टर से मतलब है, ना फॉर्मेटर से मतलब है। जो बात जो कर रहा है दोस्तों फॉर्मेट पेंटर से, तो फॉर्मेट पेंटर से यानी कि प्रारूप सोली, ठीक है, इस सब का क्या होता है तो कॉपी होता है। करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न पे। आज का अगला प्रश्न दिया है क्वेश्चंस में कहा रहा है कि ms word में पैराग्राफ का डिफॉल्ट संरेखण डैश होता है। किसमें कहा रहा है दोस्तों, तो ms word में कहा रहा है। और ms word की अगर बात किया जाए, ठीक है, एमएस अगर वर्ड की अगर बात किया जाए और पैराग्राफ अगर संरेखण की अगर बात किया जाए दोस्तों, तो ये जो होता है यानी कि ये जो आप लोगों को देखने को मिलेगा वो लेफ्ट में होता है। किसमें होता है, लेफ्ट में होता है, ठीक है। और लेफ्ट जो दिया हुआ है ऑप्शन सी में है। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए तो राइट आंसर ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया है क्वेश्चंस में कह रहा है कि ms word में आप डैश बना और चलाकर अक्सर उपयोग किए जाने वाले कार्य को स्वचालित कर सकते हैं, ठीक है। तो किसे बना करके भाई, है ना, तो इसे देखिए दोस्तों यानी कि मैक्रो जो होता है, ठीक है, यानी कि मैक्रो जो होता है तो मैक्रो को क्या करेंगे, ये जो इसका जो मेनली जो वर्क है दोस्तों ये आप लोगों को यानी कि चला के, ठीक है, बना के अक्सर जो उपयोग किए जाने वाला ये स्वचालित प्रकार का जो है ms word है, ठीक है ना। एमएस यानी कि मैक्रो जो होता है दोस्तों ये स्वचालित प्रकार का जो है वो है, ठीक है ना। तो और ऑप्शन सी में दिया है तो करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न पे। आज का अगला प्रश्न दिया है क्वेश्चंस में कह रहा है कि ms word दो हज़ार सोलह डॉक्यूमेंट का डिफॉल्ट यानी कि फॉन्ट का नाम डैश का आकार था, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यानी कि दो हज़ार सोलह, ठीक है, ध्यान रखिएगा दो हज़ार सोलह से अब तक, दो हज़ार सोलह से यानी कि अब तक अभी जो यानी कि फॉन्ट और आकार जो यानी कि यूज जो किया जाता है, जो फॉन्ट का नाम है दोस्तों यानी कि कैलिबरी है, ठीक है, क्या है, कैलिबरी है, ठीक है। और साथ ही साथ आकार की अगर बात किया जाए तो इलेवन यूज किया जाता था, क्या है, इलेवन यूज किया जाता था, यानी कि किया जाता है दो हज़ार सोलह से और अभी तक, ठीक है। प्रश्न पूछ सकता है अगर यहाँ पर सोलह की जगह पर क्या अगर दो हज़ार बाईस कर दे तो आंसर क्या होगा, फिर भी आंसर यही होता है ना, डी वाला जो दिया हुआ है कैलिबरी इलेवन, यही आंसर होता है ना। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया है क्वेश्चंस में कहा रहा है कि ms word के निम्नलिखित में से किस सुविधा का उपयोग एक डॉक्यूमेंट बनाने और उसे यानी कि कई लोगों को भेजने के लिए किया जाता है। तो देखिए दोस्तों यानी कि डॉक्यूमेंट बनाना और कई लोगों को भेजना, ठीक है, मेनली रूप से ये जो किया जाता है दोस्तों यानी कि मेल मर्ज के द्वारा। किसके द्वारा, यानी कि मेल मर्ज के द्वारा, ठीक है। मेल यानी कि मर्ज जो होता है उसके द्वारा ये देखने को मिलता है। ऑप्शन किसमें दिया है मेल मर्ज, तो ऑप्शन यानी कि बी में दिया हुआ है। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए तो मेल मर्ज जो होगा दोस्तों राइट आंसर इसका सही हो जाएगा, है ना।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है कि ms word दो हज़ार सात या इसके बाद के संस्करण का उपयोग करके जो है ए फोर आकार के डॉक्यूमेंट के अलावा निम्नलिखित में से किस आकार के डॉक्यूमेंट भी बनाए जा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए दो हज़ार यानी कि सात के बाद कहा रहा है, ठीक है, सॉरी दो हज़ार सात या इसके बाद कहा रहा है। तो दो हज़ार सात और इसके अगर बात की अगर बात किया जाए, ठीक है, तो इसमें दोस्तों यानी कि लीगल तो बना ही बनाया ही जाता है, ठीक है, यानी कि लीगल तो बनाया ही जाता है, ठीक है, यानी कि लीगल तो बनाया ही जाता है, साथ ही साथ एग्जीक्यूटिव भी बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? एग्जीक्यूटिव भी बनाया जाता है। और उसके साथ जो आता है दोस्तों वो ए फाइव भी बनता है। क्या होता है? ए फाइव के साथ साथ लीगल और लीगल के साथ साथ यानी कि एग्जीक्यूटिव बनाया जाता है ना। और ऑप्शन किसमें दिया हुआ है ऐसा, तो ऑप्शन जो दिया हुआ है सी में दिया हुआ है, लीगल के साथ साथ एग्जीक्यूटिव और ए फाइव जो बनाया जाता है वो। राइट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, है ना, आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है कि ms word में सिक्योरिटी सिक्योरिटी बढ़ते फॉन्ट का आकार क्या है, ठीक है। पहले क्या कह रहा है यानी कि कमना, सिकुड़ना का मतलब कमना, और फिर यानी कि फॉन्ट, ठीक है, और बढ़ना, तो कमना और बढ़ना वाला पूछ रहा है, ठीक है। और एक होता है यानी कि बढ़ना वाला और एक होता है यानी कि कमना वाला, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। तो इसमें तो पूछ रहा है पहले कि कमने वाली बात कह रहा है, ठीक है, तो कमने वाला का जो होता है दोस्तों तो कंट्रोल, ठीक है, और प्लस में यानी कि शिफ्ट, कंट्रोल प्लस शिफ्ट और यानी कि लेस देन होता है, ठीक है। अगर कमना वाला है तो लेस देन होगा, ठीक है। अगर बढ़ने वाला पूछता तो यहाँ पे ग्रेटर देन होता, बाद बाकी सारा कुछ वही होता। कहने का मतलब ये जो कह रहा है दोस्तों यानी कि पहले यानी कि क्या कह रहा है, यानी कि बढ़ने का, तो बढ़ने वाला हो गया, ठीक है। अब पूछ रहा है यानी कि सॉरी कमने वाला पूछ रहा है तो कमने वाला हो गया। अब कह रहा है कि बढ़ने वाला, तो बढ़ने वाला के क्या होगा, सब बस ऐसे साइन देखना है और ये साइन जहां पे लगा होगा वो आंसर हो जाएगा। देखिए ऑप्शन ये देखते हैं तो ये तो अप डाउन वाला हो गया, इसको नहीं चेक करना है भाई। बी पे चलते हैं, बी में दिया है कंट्रोल प्लस शिफ्ट और प्लस यानी कि लेस देन दिया हुआ है, ठीक है भाई, और ये ग्रेटर देन दिया हुआ है, तो लेस देन का मतलब यानी कि कमने वाला, ठीक है, और ग्रेटर देन का मतलब यानी कि बढ़ने वाला। देखिए दोस्तों इस पे इतना, इसलिए इतना यानी कि ज़्यादा यानी कि टाइम दे रहे हैं क्योंकि ये प्रश्न आएगा, पक्का आएगा, पक्का आएगा, पक्का आएगा, कितना बार बोलूँ तो आएगा, ठीक है। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। हो सकता है मैं भी जो इस क्वेश्चन को अलग अलग करके पूछ ले, है ना, बढ़ते फंड का आकार क्या होगा, घटते फंड का आकार क्या होगा, है ना, तो आप लोग जाने रहिएगा, आराम से इसको आंसर दे सकते हैं। करेक्ट आंसर इसका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दिया हुआ है कि मैक्रो के लिए जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड द्वारा किस लैंग्वेज का उपयोग किया जाता है, किसके लिए भाई, तो मैक्रो के लिए, है ना, मैक्रो के लिए। और मैक्रो के लिए दोस्तों यानी कि जो लैंग्वेज उपयोग किया जाता है वो विजुअल बेसिक होता है। क्या होता है? विजुअल, है ना, विजुअल यानी कि बेसिक होता है। क्या होता है? विजुअल यानी कि बेसिक होता है। ये मैं कह रहा है जावा, तो जावा का प्रयोग नहीं होता है ना, सी प्लस प्लस का होता है ना सी एच का होता है। ये जो होता है ये जो होता है यानी कि विजुअल बेसिक का होता है। किसका होता है? विजुअल बेसिक का होता है। और ऑप्शन डी में दिया है विजुअल बेसिक। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो डी सही हो जाएगा। फिर से नए प्रश्न पे चलते हैं।
आज काफ़ी अच्छा क्लास होने वाला है, आप लोग जरूर बने रहिएगा। इस क्लास से आप लोगों के एग्जाम में जो है दो से चार प्रश्न जरूर आने वाला है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर नहीं है? कौन सा? तो वर्ड प्रोसेसिंग कहा रहा है ना, वर्ड प्रोसेसिंग के बारे में यानी कि पूछ रहा है। और वर्ड प्रोसेसिंग की अगर बात किया जाए तो वर्ड पैड है, नोट पैड भी है, और एम एस यानी कि वर्ड और ms Excel में यानी कि चूज करना है। अब रही बात की यानी कि किसका बात कर रहा है दोस्तों, वर्ड प्रोसेसिंग का कह रहा है। और वर्ड प्रोसेसिंग की अगर बात कर रहा है तो यानी कि एक्सेल जो है दोस्तों यानी कि वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर नहीं होता, ms word जो है यानी कि वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, ठीक है, ये है, लेकिन एक्सेल जो है दोस्तों ये नहीं है, है ना। और नहीं वाला हमको पहचानना था तो करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका यानी कि राइट जो सही होने वाला है वो भी सही हो जाएगा, ठीक है, बी सही हो जाएगा। चलिए फिर से नए प्रश्न पे चलते हैं। नए प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कहा रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कीबोर्ड शॉर्टकट की जो दिया हुआ है कंट्रोल प्लस ए से कौन सा कार्य होता है। तो देखिए दोस्तों यानी कि कंट्रोल, ठीक है, कंट्रोल ऑल प्लस ए, ठीक है, कंट्रोल प्लस ए रहे, ठीक है। तो इससे जो होता है दोस्तों यानी कि जितना यानी कि जितना हम टेक्स्ट लिखे हुए हैं, देखिए इतना समझिए कि पूरा हम स्क्रीन लिख दिए हुए हैं, अगर इसको कॉपी करना है ना तो क्या करेंगे भाई, कंट्रोल प्लस ए को अगर प्रेस करेंगे तो सारा का सारा कॉपी हो जाएगा। कहने का मतलब समझ गए ना, यानी कि जितना स्क्रीन पे लिखा हुआ वर्ड है अगर सभी को कॉपी करना है तो अगर कंट्रोल प्लस ए को प्रेस करते हैं तो सारा क्या होता होगा यानी कि कॉपी हो जाएगा। ए में कह रहा है मेल मर्ज होता है तो मेल मर्ज नहीं होता है। बी में कह रहा है फाइल की सभी सामग्री का चयन हो जाता है, एकदम सही बात है कि भाई जो फाइल पर यानी कि जितना सामग्री होता है वर्ड हो वो सारा क्या होता है यानी कि चयनित हो जाता है इसके द्वारा अगर यानी कि कॉपी करते हैं तो। तो करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। राइट आंसर की बात किया जाए ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किस टूल आ, किस टूल में दिए गए शब्द के लिए जो है पर्यायवाची शब्द देखते हैं, ठीक है, क्या तो पर्यायवाची। और पर्यायवाची जो देखा जाता है दोस्तों यानी कि थिसारस में देखा जाता है। किस में देखा जाता है? थिसारस में देखा जाता है, ठीक है। पर्यायवाची जो देखा जाता है थिसारस में देखा जाता है। मैं भी प्रश्न यानी कि आ सकता है एग्जाम में, है ना। तो थिसारस जो दिया हुआ है ऑप्शन यानी कि ए में दिया है, तो करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। स्पेलिंग एंड ग्रामर की अगर बात किया जाए तो ये दोस्तों यानी कि जो एरर आता है, ठीक है, तीन प्रकार का एक एरर आता है, एक ग्रामर एरर आता है, एक स्पेलिंग एरर आता है, और एक और आ, होता है कुछ ध्यान पे नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यानी कि ग्रामर एरर का जो कलर होता है वो ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। स्पेलिंग एरर की अगर बात किया जाए तो रेड कलर का होता है, ठीक है। ये भी पूछ सकता है एग्जाम में कि किस प्रकार का कलर का यानी कि कौन सा कलर होता है। नेक्स्ट प्रश्न है यानी कि आज का नया प्रश्न दिया है कि पहले से खुले माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट का नाम बदलने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है। किसके लिए, यानी कि पहले से जो खुला हुआ है, ठीक है, यानी कि पहले से जो खुला हुआ है उसका अगर नाम हमको यानी कि बदलना है तो सबसे पहले हम किसको प्रेस करेंगे, तो सबसे पहले यानी कि जो प्रेस करने वाले हैं वो सेव एज का प्रयोग करेंगे। किसका, यानी कि सेव एज का प्रयोग करेंगे, ठीक है। सेव एज जो होता है उसी को यानी कि प्रेस करेंगे। और सेव एज जो दिया हुआ है किसमें दिया है, तो ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है रीनेम दिया हुआ है। क्या दिया है, रीनेम दिया हुआ है, तो रीनेम रीनेम नहीं होगा, ना रिप्लेस होगा, ना सेव होगा, ठीक है। सेव एज से दोस्तों ये जो देखने को मिलता है आपको ये मिलता है ना, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी में दिया है save as, correct answer C सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न दिया है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट है ना, क्वेश्चंस में कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दो हज़ार सात की टेबल की में अधिकतम कितने कॉलम्स सम्मिलित इंस्टेंट थे। कितना की बात यानी कि दो हज़ार सात, और दो हज़ार अगर सात की अगर बात कर रहा है तो मैक्सिमम की अगर बात किया जाए तो यानी कि सिक्सटी थ्री था, ठीक है, कितना था, सिक्सटी थ्री था। और ऑप्शन बी में दिया है सिक्सटी थ्री, राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। आज का अगला प्रश्न जो दिया हुआ है है ना, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चंस में कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दो हज़ार सात की फाइल के जो है पेज सेटअप यानी कि पेज सेटअप में जो निम्नलिखित में से कौन सा मार्जिन मौजूद नहीं होता है, ठीक है। ए में कह रहा है नेरो, बी में कह रहा है फ्रेम, सी में कह रहा है वाइड और डी में कह रहा है यानी कि मिरर। तो क्या नहीं मौजूद होता है, तो जो मौजूद नहीं होता है उसके बारे में यानी कि पहचान करना है। और यानी कि फ्रेम्ड जो होता है, ठीक है ना, यानी कि फ्रेम्ड जो होता है ये यानी कि उपलब्ध नहीं होता है। और ऑप्शन सी में दिया है फ्रेम्ड, करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न आज का दिया है, क्वेश्चन में कहा रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दो हज़ार सात में फॉन्ट के आकार की सीमा क्या था। तो माइक्रोसॉफ्ट किस में कह रहा है, दो हज़ार सात में कह रहा है। तो दो हज़ार सात की अगर बात करें क्वेश्चन में अगर पूछे तो यानी कि मैक्सिमम मिनिमम की अगर बात किया जाए, है ना, मिनिमम की अगर बात किया जाए तो एक हो जाएगा। वहीं पर अगर मैक्सिमम की अगर बात किया जाए मैक्सिमम की अगर बात किया जाए, ठीक है, दो हज़ार सात की बात कर रहा है, कब का बात कर रहा है, तो दो हज़ार सात का, ठीक है, तो मिनिमम एक हो जाएगा और मैक्सिमम जो होगा सोलह सौ अड़तीस हो जाएगा। कितना, सोलह सौ अड़तीस हो जाएगा, है ना। और ऑप्शन जो दिया हुआ है ऑप्शन ए में दिया है, करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए तो राइट आंसर ऑप्शन इसका ये सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि एक डॉक्यूमेंट में कई स्थानों पर जो हरियाणा शब्द है, ठीक है भाई, इसे जो है डॉक्यूमेंट में सभी स्थानों से हटाने के लिए हम कौन सा आ, क्या प्रयोग करेंगे कि सारा हट जाएगा। ए में कह रहा है सर्च एंड रिप्लेस का, बी में कह रहा है फाइंड एंड डिलीट का, सी में कह रहा है सर्च एंड डिलीट का और डी में कह रहा है फाइंड एंड रिप्लेस का। तो अगर फाइंड, ठीक है, फाइंड एंड के साथ जो है यानी कि रिप्लेस करेंगे, फाइंड एंड के साथ अगर रिप्लेस करेंगे, है ना, रिप्लेस अगर करते हैं तो क्या होगा भाई, वो सारा जो शब्द लिखा हुआ है सेम शब्द, जैसे यानी कि अगर सेम लिखते हैं, अगर यानी कि बहुत जगह लिखा है, यानी कि समझिए कि दस बीस जगह लिखा हुआ है, इसको हटाना है तो फाइंड एंड रिप्लेस का प्रयोग करेंगे तो क्या होगा, यानी कि वो हट जाएगा, ठीक है, जो सेम शब्द होगा वो हट जाएगा। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। क्या सही हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है, देखिए ध्यान से, ये शॉर्टकट की से रिलेटेड है। किसी डॉक्यूमेंट में जो है सेलेक्ट किए गए यानी कि वाक्य को कॉपी करने और उसे जो है डॉक्यूमेंट में के एक अलग हिस्से में यानी कि पेस्ट करने का कमांड क्या है। तो सबसे पहले क्या करना है, तो कंट्रोल और सी से कॉपी करेंगे, उसके बाद यानी कि कंट्रोल और प्लस यानी कि भी से क्या करेंगे तो पेस्ट कर देंगे। ऑप्शन टू दिया कंट्रोल प्लस सी और कंट्रोल प्लस we, ए में तो नहीं दिया हुआ है, ऑप्शन बी में दिया है, राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न पे। आज का अगला प्रश्न दिया है कि क्वेश्चंस में कह रहा है कि एक वर्ड प्रोसेसर में जो है फॉन्ट विकल्प का उपयोग करके क्या नहीं किया जा सकता है। ए में कह रहा है कि फॉन्ट का आकार फॉन्ट का आकार चेंज करेंगे, फॉन्ट का रंग भी चेंज करेंगे, फॉन्ट का स्टाइल भी चेंज करेंगे, लेकिन चौड़ाई जो है कभी भी चेंज नहीं हो सकता है। ध्यान रखिएगा कि फॉन्ट में यानी कि जो चौड़ाई होता है कभी भी यानी कि चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ आप लोग सारा प्रश्नों को अच्छा से समझे होंगे। कोई भी प्रश्न में अगर किसी प्रकार का डाउट रहता है तो आप लोग उसके लिए कमेंट कीजिएगा, आपको जवाब बहुत जल्द मिलेगा।